नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बेहतरीन खबर के साथ आपके सामने उपस्थित हैं, जिसने कि सोशल मीडिया पर फिलहाल लोगों की अटेंशन काफ़ी ज़्यादा ग्रैब कर रखी है। आप यहां देख रहे हैं दो लोगों को, जिसमें से जो युवती आपको दिखाई देती हैं ये हैं असल में पाकिस्तान की युवती और ये भारत के अंदर फ़िलहाल आई हुई हैं। आई हुई कैसे हैं तो ये आई हैं पबजी गेम खेल कर इन्हें प्रेम हो गया था भारत के एक व्यक्ति से, जो कि आपको तस्वीर में यहाँ दिखाई देते हैं। इनके प्रेम में ये पाकिस्तान से चलकर बिना किसी ऑथराइज्ड परमिशन के भारत के अंदर आती हैं, कई दिनों तक भारत के अंदर रहती हैं और अब जो है आखिरकार पुलिस की नज़र इनके ऊपर पड़ चुकी है और इनके ऊपर अब जांच चल रही है। मामला जो है वो कुछ इस प्रकार से है कि कुछ लोग जो हैं सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इसको लेकर हंसी मजाक या कहें कि मीम्स का मार्केट गर्म हो गया है। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये भारत की जो है पाकिस्तान के ऊपर एक प्रकार से जीत है, या फिर कहें कि कुछ लोगों को Veer Zara और जो Gadar जैसी फिल्में हैं वो याद आ रही हैं और वहीं राष्ट्र सुरक्षा, देश की सुरक्षा के जो जानकार लोग हैं उनको इस बात की चिंता भी सता रही है कि कहीं ये जो लेडी आई हुई है जिसका नाम है सीमा हैदर, वो कहीं पाकिस्तान की जासूस तो नहीं है, भारत के अंदर जासूसी करने तो नहीं आई है। क्या है पूरा मामला, किस प्रकार से ये अजब प्रेम की ग़ज़ब कहानी चली है, इसको आज के सेशन में हम जानने का प्रयास करते हैं। ये जो महिला है ना सिर्फ अकेली आई हैं बल्कि इनके चार बच्चे हुआ करते थे जो कि इनके पहले हस्बैंड के साथ इनके हुए थे। इन चारों बच्चों को लेकर भारत में रह रही हैं फिलहाल ये, और अब शादी करने की तैयारी इनके द्वारा चल रही है। आप देखते हैं ट्रेंडिंग के अंदर सीमा हैदर जो है वो लगातार चलता है। ना सिर्फ ट्रेंडिंग में चलता है बल्कि पाकिस्तान के जो छोटे-मोटे आतंकी संगठन हैं, क्योंकि पाकिस्तान जो है उसके अंदर तमाम आतंकी संगठन की भरमार है, ऐसे में पाकिस्तान के आतंकवादी संगठन सीमा हैदर से कह रहे हैं कि सीमा हैदर भारत आ जाओ, मतलब पाकिस्तान आ जाओ भारत से, अदरवाइज़ पाकिस्तान के अंदर रहने वाले जो अल्पसंख्यक समुदाय हैं उनको हम परेशान करेंगे। सीमा गुलाम हैदर, गुलाम हैदर इनके जो पुराने हस्बैंड हैं उसका नाम है गुलाम हैदर, जो कहाँ पर रहता है वो रहता है सऊदी अरब के अंदर। पिछले चार साल से वो सऊदी अरब के अंदर रहता है। इनके द्वारा दावा किया गया है कि तलाक हो चुका है, लेकिन वो व्यक्ति अब सामने आता है। हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हाथ जोड़कर गुजारिश करता है कि मेरी पत्नी को वापस भेज दीजिए। काफ़ी इंटरेस्टिंग आज की ये कहानी होने वाली है। सीमा गुलाम हैदर को वहां के आतंकी संगठन पाकिस्तान लौटने को कह रहे हैं। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। दावा किया जा रहा है कि यह वीडियो बलूचिस्तान के किसी आतंकी संगठन ने जारी किया है। इसे पाकिस्तान के कुछ जर्नलिस्ट ने शेयर किया है। इस वीडियो में मौजूद एक हथियारबंद आतंकी सीमा हैदर को पाकिस्तान वापस भेजने को कहता हुआ नजर आ रहा है। आतंकी धमकी देता है कि अगर सीमा और उसके चार बच्चों को पाकिस्तान को नहीं सौंपा गया तो इसका अंजाम पाकिस्तान में मौजूद हिंदुओं और दूसरे गैर मुस्लिमों को भुगतना होगा। यहाँ आप देख रहे हैं तस्वीर के अंदर ये है सीमा हैदर का पति जिसका नाम है गुलाम हैदर। मोदी जी से हाथ जोड़कर विनती है कि मेरी पत्नी सीमा हैदर और मेरे चार बच्चों को वापस पाकिस्तान भेजा जाए। चर्चा करते हैं कि ये कहानी किस प्रकार से शुरू हुई थी, इनकी प्रेम कहानी, और किस प्रकार से ये परवान चढ़ते चढ़ते रह गई, और साथ में डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार से लोगों के अंदर एक चिंता का माहौल है कि ये आतंकवादी हो सकती है लड़की या फिर ये जो है एक पाकिस्तानी जासूस हो सकती है। मैं Sachin के प्यार में यहाँ आई हूँ, ये स्टेटमेंट दिया गया है सीमा हैदर के द्वारा। मैं Sachin के प्यार में यहाँ आई, मैं उनसे हद से ज़्यादा प्यार करती हूँ, यहाँ का कानून और सिस्टम बहुत अच्छा है, हमारे यहाँ से बहुत चेंज है, रहन सहन भी बहुत अच्छा है, मैं यहाँ रहना चाहती हूँ, मैं कराची से आई हूँ, योगी और मोदी से गुहार लगाती हूँ कि मुझे यहीं रहने दिया जाए। मैंने हिंदू धर्म स्वीकार कर लिया है, शादी भी कर ली है, लेकिन दुनिया को प्रूफ चाहिए, इसलिए कोर्ट मैरिज करूंगी, गंगा भी नहाऊंगी, Sachin के बगैर नहीं रह सकती। अब यहाँ देखते हैं इनके तमाम दावों के बाद कि ये जो है हिंदू धर्म अपनाएंगी कि पाकिस्तान से आई हैं, ये मुस्लिम हैं, एक न्यूज़ चैनल वाले पहुंच जाते हैं, एक लोकल न्यूज़ चैनल वाले नोएडा के अंदर जहां ये रह रही थी महिला, वहां पहुंच जाते हैं और इनसे कुछ मूलभूत सवाल इनके द्वारा किए जाते हैं। मूलभूत सवाल जैसे कि कुछ ऐसी चीज़ें जो मुस्लिम धर्म के हर किसी बच्चे बच्चे को पता होनी चाहिए, लेकिन वो इन प्रश्नों का जवाब नहीं दे पाई। सीमा जो है इन छोटे-छोटे प्रश्नों का जवाब नहीं दे पाई, इसीलिए इनके ऊपर बात लिखी जाती है कि मुसलमानों का छोटा से छोटा बच्चा इस्लाम से जुड़े इन बेसिक सवालों का जवाब आराम से दे सकता है, जबकि पाकिस्तान से आई महिला सीमा हैदर को सूरा फातिहा तक नहीं आता। ये बिल्कुल एक ऐसा है जैसे कि आप भारत के अंदर रहने वाले किसी भी हिंदू से आप गायत्री मंत्र पूछ लें या फिर एक बिल्कुल नॉर्मल हनुमान चालीसा की पहली दो लाइनें पूछ लें, बिल्कुल ऐसा हुआ है जो कि इनके द्वारा नहीं बताया गया, इसीलिए शक के घेरे में ये आ गई हैं। लोग चिंता कर रहे हैं कि सीमा हैदर इनके बारे में क्या-क्या चीज़ें मिली हैं इनके हाथ से। चार बच्चे हैं, उम्र सत्ताईस साल है, फर्राटेदार इंग्लिश बोलती हैं, कंप्यूटर चलाने की बहुत अच्छी नॉलेज है, पाँच पाँच पासपोर्ट हैं, तीन तीन मोबाइल फ़ोन है, सिम कार्ड का पाया जाना, भाई पाकिस्तान की सेना में होना, इनका भाई जो है वो पाकिस्तान की सेना में है, पाकिस्तान से दुबई गई थी, इनका आना जो है वो कैसे हुआ था, ये थी पाकिस्तान, पाकिस्तान से पहुंची ये दुबई, दुबई के बाद जाती हैं नेपाल, और नेपाल के बाद रोड के माध्यम से भारत के अंदर ये आती हैं। इस प्रकार से इनकी एंट्री हुई है। चुपके से नेपाल के रास्ते भारत आना, आते ही तुरंत साड़ी, नमस्ते, अभिवादन, सादगी व भारतीय परिवेश में ढल जाना, फर्राटेदार हिंदी व अंग्रेजी बोलना, उर्दू का एक लफ्ज़ भी जुबान पर नहीं आने देना, मीडिया इंटरव्यू कर रहा है, ये कोई उत्सव मनाने का विषय नहीं है बल्कि गंभीर चिंता का विषय है। ये बातें सोशल मीडिया के ऊपर चल रही हैं। कहाँ की कहानी है? तो हमारे देश की राजधानी है दिल्ली, वहाँ से पैंसठ किलोमीटर दूर ग्रेटर नोएडा के एक गांव रबूपुरा में इस समय मीडिया का जमावड़ा लगा हुआ है। तेज बारिश में रिपोर्टर पाकिस्तान से आई सीमा हैदर से बात करने के लिए बेताब हैं। सीमा हैदर जिसने मोहब्बत में सरहदें ही नहीं हदें भी सारी की सारी पार कर डाली हैं। हदें किस प्रकार से पार की हैं वो भी आप जानेंगे। इस कहानी की शुरुआत रबूपुरा से 1112 किलोमीटर दूर पाकिस्तान के शहर कराची से होती है, जब भारत में मोबाइल पर खेले जाने वाले गेम पबजी का जादू बच्चों के सिर चढ़कर बोल रहा था। कराची की एक तंग गली में रहने वाली सीमा इस खेल के दौरान ही नोएडा के रहने वाले Sachin के संपर्क में आई 2019 में। सीमा के मुताबिक वो एक गरीब परिवार से है और अपने चार बच्चों के साथ मुश्किल से गुजर बसर कर पा रही है। उसका पति गुलाम हैदर इस समय सऊदी अरब में रहता है। सीमा का कहना है कि उसके पति गुलाम हैदर ने उसको मोबाइल पर तलाक दे दिया, अब उसका गुलाम के साथ कोई रिश्ता नहीं है। ऑनलाइन गेम खेलने के दौरान ही Sachin और सीमा आपस में बात करने लगे। सीमा के मुताबिक उसे अब Sachin से बात करने की आदत लग चुकी थी। हजारों किलोमीटर की दूरी कैसे मिटे, इसके लिए दोनों ही प्लान बनाने लगे। बातचीत के दौरान दोनों ने बताया कि इनकी पहली मुलाकात नेपाल में 10 मार्च 2023 में हुई थी, जहां दोनों सात दिन तक होटल में रुके और वहीं पर शादी भी कर ली। इसके बाद सीमा वापस पाकिस्तान लौट गई। कहानी काफ़ी ये मज़ेदार है। बिना किसी को पता चले नेपाल के अंदर दोनों की मुलाकात होती है। सीमा हैदर जो है नेपाल में आती हैं और भारत से ये जो व्यक्ति है ये पहुंचता है Sachin नेपाल के अंदर। नेपाल में दोनों मिलते हैं, सात दिन तक रहते हैं और सीमा हैदर वापस पाकिस्तान चली जाती हैं, Sachin वापस नोएडा आ जाते हैं। और उसके बाद दूसरी बार में ये जो सीमा हैदर है ये अपने चार बच्चों के साथ वापस आती हैं और शादी करने की इनके द्वारा बात बोली गई है नेपाल में। कुछ इस प्रकार की तस्वीर जो है वो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। उसने बिना पासपोर्ट जाने भारत जाने का फैसला किया, वो भी अकेले नहीं अपने चार बच्चों के साथ, जिसमें उसकी बड़ी बेटी भी शामिल थी। सीमा के मुताबिक उसने अपना घर बेचा और पैसे इकट्ठे किए। कराची से उसे शारजाह तक की हवाई जहाज़ की यात्रा टिकट लिया और चुपचाप अपने बच्चों के साथ कराची से निकल गई। इसके बाद उसने शारजाह से नेपाल की राजधानी काठमांडू तक फ्लाइट से सफ़र किया। काठमांडू से उसने पोखरा तक 400 किलोमीटर तक का सफ़र बस से पूरा किया, उसमें उसे 28 घंटे लगे। इस दौरान उसकी बेटी की तबीयत भी खराब हो गई और बस में उल्टियां शुरू हो गईं। पोखरा पहुंचने के बाद उसने फिर बस बदली और भारत की सीमा पर सोनेली तक पहुंच गई। यहां पर उसको सुरक्षा बलों की पूछताछ का सामना करना पड़ा, लेकिन चार बच्चों की मां सीमा सभी सवालों के जवाब बड़े ही आत्मविश्वास से दिए, जिससे किसी को शक नहीं हुआ। असल में भारत और नेपाल के बॉर्डर की अगर आप बात कर रहे करते हैं तो काफ़ी फ्रेंडली ये बॉर्डर है। जब यहाँ सुरक्षा बलों के द्वारा जांच की जाती है तो बिल्कुल बेसिक या यदि चीज़ें आपके पास मौजूद हैं, कोई भी पहचान पत्र वगैरह मौजूद है और चार बच्चों की माँ जिसके अंदर बच्चों की तबीयत सही नहीं है, तो थोड़ी सी लीनियंटी बरती बरती जाती है। इसी के चलते शायद ये चकमा देने में कामयाब हो गई। सुरक्षा बलों ने उससे पहचान पत्र मांगा, जिस पर उसने खो जाने की बात कही। इसके बाद बच्चों के बारे में पूछा गया।
इसी तरह उसने सोनौली से दिल्ली तक का भी सफ़र पूरा कर लिया। इस दौरान Sachin के साथ लगातार संपर्क में रही। Sachin ने नोएडा के पास उसे एक घर में छिपा दिया। Sachin ने जिस घर में कमरा किराए पर लिया था उसके मालिक को उसने सीमा को अपनी पत्नी बताया था। Sachin ने अपने सीमा से रिश्ते की बात अपने पिता और परिजनों से बताई तो सबके होश उड़ गए। Sachin ने अपने परिवार से सीमा की मुलाकात एक जंगल में करवाई और वहीं तय किया गया कि दोनों की कोर्ट में शादी करवा दी जाए। अब कोर्ट में जब शादी होती है तो आवश्यकता होती है एक वकील साहब की, तो वकील साहब करने ज़रूरी थे और वकील साहब जब इन्होंने हायर किए तब उसके बाद वकील साहब ने सारा का सारा मामला खोला है। एक वकील के वकील से संपर्क किया गया और उसे पूरी बात बताई गई। पाकिस्तानी महिला होने की बात जब वकील साहब को पता चली तो उनके होश उड़ गए। 30 जून को दोनों बुलंदशहर में कोर्ट मैरिज करने वाले थे। पाकिस्तानी I card देखकर वकील ने शादी करवाने से मना कर दिया। कोर्ट से ही अपना मामला पुलिस की जानकारी में ये आ चुका था। ये बात पुलिस तक पहुंच गई। इधर Sachin को भी शक हो गया था कि पुलिस यहां तक आ सकती है। Sachin ने सीमा को घर से निकाल दिया। पुलिस को जब पाकिस्तान की महिला के अवैध रूप से भारत में आने और रहने की सूचना मिली तब तक Sachin और सीमा बच्चों समेत भाग गए। पुलिस टीम ने सभी को हरियाणा के बल्लभगढ़ से पकड़ा। इसके बाद Sachin और उसके पिता नेत्रपाल और सीमा को गिरफ्तार कर 4 जुलाई को न्यायालय में पेश किया गया और तीनों को जेल भेजा गया। न्यायालय ने बच्चों की आयु कम होने के कारण उनकी मां सीमा के साथ जेल भेजा था। सीमा हैदर और Sachin की जमानत याचिका पर सुनवाई कर वकील उनके प्यार, सीमा के चार बच्चों और सीमा की सुरक्षा का हवाला दिया। Sachin और सीमा हैदर के वकील हेमंत पाराशर ने कोर्ट में जज के सामने दोनों के पक्ष में एक बड़ा खुलासा किया। उन्होंने बताया कि Sachin और सीमा एक दूसरे से प्यार करते हैं। उन्होंने एक दूसरे के साथ जीने मरने की कस्में खाई हैं। Sachin और सीमा जब मार्च में काठमांडू गए थे उस दौरान ही उन्होंने पशुपतिनाथ मंदिर में शादी कर ली थी। शादी के बाद ही सीमा ने नेपाल सीमा से भारत की सीमा में प्रवेश किया है। सीमा ने न्यायाधीश से अपील की है कि वे अब कि वह अब भारत में रहना चाहती है, पाकिस्तान नहीं जाना चाहती है। ऐसे में सीमा की सुरक्षा की जिम्मेदारी कौन लेगा। सीमा ने Sachin के साथ रहने की इच्छा जाहिर की है। कोर्ट ने पहले Sachin के पिता और फिर Sachin व सीमा हैदर को जमानत फिलहाल दे दी गई है। Noida court grants bail Pakistani women who crossed border with four children to marry Indian boyfriend. ये खबर छपी है अखबार के अंदर, जिसके अंदर पता चला है कि इनको बेल फिलहाल कोर्ट ने दे दी है। पबजी की ये पूरी प्रेम कहानी है। Pakistani mom sneaks into India with to meet lover lands in Noida jail. Pakistan से आती हैं अपने प्रेमी से मिलने और सीधे नोएडा जेल, जेल के अंदर जाती हैं। अब तक हमने जानी इनकी प्रेम कहानी। अब जानते हैं कि क्यों इनके ऊपर एक आरोप लग रहा है या फिर कहें कि एक शक हो रहा है कि ये पाकिस्तानी एजेंट है। हालांकि शुरुआत में हमने थोड़ा सा जानने का प्रयास किया था, विस्तार से जानते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इनके पास मिली हैं। अब सवाल उठता है कि क्या सीमा गुलाम हैदर सच में सिर्फ Sachin के प्यार में पाकिस्तान से नोएडा पहुंची थी या फिर वो कोई जासूस है। Sachin सीमा की मोहब्बत की ये कहानी वाकई में अद्भुत है।
सीमा के पास चार मोबाइल फ़ोन मिले हैं, इनमें एक मोबाइल टूटा था, एक मोबाइल Sachin के पास भी मिला था जो पूरी तरह से क्षतिग्रस्त था, एक फ़ोन में पाकिस्तान का सिम भी लगा है। पुलिस के रडार पर आने से पहले सीमा और Sachin करीब 50 दिन एक साथ नोएडा में रहे। इस दौरान दोनों ने क्या किया, कहाँ गए, इसकी भी जांच फिलहाल हो रही है। सीमा Sachin के पास से पुलिस ने तीन आधार कार्ड बरामद किए, ये फर्जी बनाए गए थे। आधार कार्ड को एडिट कर सीमा को Sachin की पत्नी बताया गया था। सीमा अपने साथ दो वीसीआर कैसेट लेकर आई है। अब ये वीसीआर कैसेट क्या होती है, जो लोग काफ़ी पुराने हैं उन्हें ज़रूर जानकारी होगी, लेकिन जो लोग अभी नए हैं या फिर 1990 के बाद में जिनका जन्म हुआ है उन्हें शायद इसके बाद इसके बारे में काफ़ी कम जानकारी हो। वीसीआर असल में एक काफ़ी बड़ा एक कैसेट आता था और उसको चलाया जाता था एक वीसीआर प्लेयर के अंदर। बहुत बड़ा एक टीवी हुआ करता था किसी समय पर, इसके अंदर ये वीसीआर कैसेट चलता था जिसके अंदर वीडियो वगैरह चलती थी। अब ये वीसीआर क्यों लाई हैं, ये बताया गया है कि इस महिला की जो शादी हुई थी पाकिस्तान के अंदर, उस शादी का वीसीआर ये लेकर आई है। दो कैसेट है इसके पास। पूछताछ में बताया गया कि ये कैसेट उसकी शादी और बचपन के हैं। पुलिस इन कैसेट की जांच कर रही है, कहीं कोई मैसेज तो नहीं छिपा हुआ है इनके अंदर। पुलिस सोर्स के मुताबिक आईबी और एटीएस ने सीमा से कई घंटे पूछताछ भी की है। सीमा के पास से क्या-क्या मिला है? एक सिम, एक टूटा हुआ मोबाइल फ़ोन, एक परिवार रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, चार जन्म प्रमाण पत्र, एक मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, तीन आधार कार्ड, एक governor of Pakistan national database and registration authority ministry of interior की सूची, छः पासपोर्ट मिले हैं इनके पास से, पांच वैक्सीनेशन कार्ड मिले हैं, क्योंकि यात्रा जो है उसके अंदर आज भी यदि आप इंटरनेशनली यात्रा करते हैं तो आपको अपना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है। तो इनके पास पांच वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट मिले हैं। बस का टिकट पोखरा काठमांडू से दिल्ली, बस का टिकट भी इन्होंने संभाल कर रखा है। दो वीसीआर इनके पास से मिले हैं। तो ये काफ़ी तैयारी के साथ आई हुई दिखाई देती हैं। अब सवाल कौन-कौन से खड़े होते हैं, तो सवाल इनके पास पहला खड़ा होता है, जब यह मामला दुनिया के सामने आया तब जांच के दौरान पुलिस को सीमा के पास से फर्जी आधार कार्ड मिले थे। इसी आधार कार्ड को एडिट कर इसमें सीमा को Sachin की पत्नी बताया गया था। सवाल उठता है कि जब सीमा जिस पारिवारिक पृष्ठभूमि से आती है और जिस तरह से उसने नकली आधार कार्ड के साथ बिना किसी झिझक के झूठ बोलती रही है, वो क्या बगैर किसी ट्रेनिंग के हो सकता है? पिछले दिनों आपके साथ हमने एक सेशन साझा किया था जिसके अंदर बताया गया था कि पाकिस्तान के अंदर किस प्रकार से यूनिवर्सिटीज़ के अंदर एक पाकिस्तान का जो पेशावर के अंदर जहां इनका हेडक्वार्टर है आर्मी का, उसके जस्ट बराबर में एक फातिमा यूनिवर्सिटी करके कोई यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर एक पूरा कैंप चलता है जिसके अंदर पाकिस्तान के अंदर महिलाओं को जासूसी की ट्रेनिंग दी जाती है। एक महिला एक दिन में लगभग 50 से ज़्यादा अकाउंट हैंडल करती है और भारत के अंदर जो लोग हैं उनको बहलाने फुसलाने की कोशिश की जाती है।
जिसको सामान्य भाषा में हम जानते हैं हनी ट्रैप के नाम से। अब ये सेशन हमने कब साझा किया था? आज से एक या दो दिन पहले ही साझा किया गया है। और कब साझा किया गया है? जब भारत के एक वैज्ञानिक जो हैं उनके ऊपर आरोप लगा है हनी ट्रैप में फंसने का। उन्होंने भी पाकिस्तानी महिला के हनी ट्रैप में फंसकर भारत की मिसाइलों वगैरह से संबंधित बेहतरीन जानकारियां पाकिस्तान को दे दी थी। तो क्या ये हनी ट्रैप का मामला है? पूरी ट्रेनिंग दी गई थी इस सीमा हैदर को और उसके बाद ये सारे काम कराए गए हैं, जबकि वो खुद कहती है कि वो सिर्फ पाँचवीं पास है। सवाल नंबर दो आता है, पुलिस को सीमा के पास से कई मोबाइल फ़ोन भी मिले हैं। ये मोबाइल पूरी तरह से टूटे हुए हैं, एक फ़ोन में तो पाकिस्तान का सिम भी लगा हुआ है। ऐसे में सवाल उठता है कि सीमा को इतने सारे फ़ोन इस्तेमाल की ज़रूरत क्यों पड़ गई, और अगर इन्होंने इन फ़ोन का इस्तेमाल किया था तो इसे इसे तोड़ा क्यों गया है। हालांकि सीमा का कहना है कि ये मोबाइल उनके बच्चों के हैं जो कराची के अंदर ये इस्तेमाल करते थे। तीसरा सवाल खड़ा होता है इस लव स्टोरी में, एक सवाल ये भी है कि आखिर एक सामान्य सी महिला को पबजी खेलने और उसके जरिए किसी से बात करने की समझ कहाँ से आई। एक पाँचवीं पास महिला पबजी खेलती है, अंग्रेजी बोलती है और चार बच्चों की माँ पबजी खेलने का समय कहाँ से इनको मिलता है। आपने यदि अपनी जीवन में कभी पबजी खेला हो तो इस गेम की ऐसी लत लगती है कि आप कई कई घंटे फ़ोन के ऊपर बिता देते हैं। ऐसी स्थिति में ऐसा सेम ही इस महिला के द्वारा किया गया है, पूरा पूरा दिन बिताया गया है फ़ोन पर और Sachin से पूरे पूरे दिन बात की गई है। इनके बच्चों को कौन देख रहा था इतने समय तक, इनके घर का खाना बनाना, साफ सफाई जो भी काम है वो सब कौन कर रहा था, क्योंकि ये जो हैं ज़्यादा अच्छे पृष्ठभूमि से नहीं आती हैं, खुद को गरीब ये बताती हैं, तो कोई सहायक या फिर नौकर वगैरह मेंटेन करना ऐसी स्थिति में इनके बस की बात नहीं थी। तो किस प्रकार से इनके समझ आई और टाइम कहाँ से इन्होंने मैनेज किया। सीमा और Sachin ने पुलिस को जो कहानी बताई है उससे ये तो साफ है कि सीमा को टेक्नोलॉजी और फ़ोन का इस्तेमाल सही तरीके से कब और कैसे किया जाता है इसके बारे में बखूबी जानकारी है। सवाल नंबर चार है, पुलिस को इस बात का भी शक है कि पाकिस्तान से भारत में घुसने तक का सफ़र सिर्फ Sachin और सीमा अकेले नहीं कर सकते, उनके साथ इस प्लान में कोई और भी शामिल हो सकता है। इतना बेहतरीन प्लान, बस से ये आती हैं, बस से जब आ रही होती हैं, अकेले आना इनके द्वारा बताया गया है, और जब ये बस में ट्रेवल कर रही थी तब इनके द्वारा लगातार व्हाट्सएप के जरिए बात की जा रही थी Sachin के साथ। सवाल उठता है कि इनके पास इंटरनेट वगैरह कहाँ से आया। जवाब इनके द्वारा दिया गया कि बस के अंदर मौजूद किसी अन्य सवारी से इन्होंने हॉटस्पॉट वगैरह खुलवाया था। हॉटस्पॉट खुलवाने के बाद ये Sachin के संपर्क में रही थी। तो इसी से शक गहराता है कि बस के अंदर लगातार रहना, इतनी आसानी से बॉर्डर को क्रॉस कर जाना, सबको ही आंखों में धूल झोंक देना, तो ये अकेले तो शायद नहीं आई होंगी, ये किसी ना किसी अन्य व्यक्ति, व्यक्ति के साथ आई हैं। आई थी नेपाल तक और नेपाल तक इनको बाकायदा ड्रॉप किया गया है, ऐसा शक जो है वो चलता है। अगले सवाल की अगर बात करें तो सीमा का अतीत भी उसे शक के घेरे में लाता है। दरअसल सीमा ने पुलिस को दिए बयान में बताया है कि साल 2014 में उसकी शादी हो गई थी और पति सऊदी चला गया था। सीमा ने बताया कि उसके पति से उसकी शादी जबरन कराई गई थी और उन्होंने उसे तलाक दे दिया है, लेकिन गुलाम हैदर का कहना है कि उसके बीच तलाक नहीं हुआ है। बीबीसी उर्दू की एक रिपोर्ट में सीमा के ससुर मीर जान जखरानी ने आरोप लगाया है कि उनकी बहू घर से भागते हुए सात लाख रुपए और सात तोला सोना लेकर गई है, ऐसा आरोप लगाया है। अब ये व्यक्ति सामने आते हैं जो हैं गुलाम हैदर, सीमा का ये व्यक्ति पति है। अब इसके द्वारा क्या कहा जाता है, सीमा का झूठा अतीत किस प्रकार से हमें पता चलता है तो देखते हैं। सीमा की पहली शादी फरवरी 2014 में पाकिस्तान में सिंध के ही गुलाम हैदर के साथ हुई थी। सीमा और गुलाम ने लव मैरिज की थी। सीमा का पहला पति गुलाम हैदर जखरानी अब सामने आया है। गुलाम हैदर कराची में टाइल्स लगाने का काम करता है। गुलाम 2019 से सऊदी अरब में काम कर रहा है। इस बीच दोनों का तलाक हो गया। गुलाम पिछले तीन साल से सीमा से मिला नहीं था। सीमा के पूर्व पति ने बताया कि उसका संपर्क एक मिस कॉल के जरिए हुआ था। फिर दोनों अगले तीन चार महीने तक फ़ोन पर ही बातें करते रहे थे। तो इनकी जो पुरानी शादी हुई थी वो भी लव मैरिज थी। सीमा का Sachin के साथ लव स्टोरी भी कुछ ऐसी ही है। सीमा को Sachin से पबजी के जरिए प्यार हुआ, फिर सीमा पाकिस्तान से भारत आ गई। ये दोनों कहानियां भी जांच एजेंसियों को खटक रही हैं। सत्ताईस साल की सीमा हैदर गुलाम पाँचवीं तक पढ़ी हैं, लेकिन फर्राटेदार अंग्रेजी बोलती हैं, कंप्यूटर चलाने में भी एक्सपर्ट हैं। असल में पाकिस्तान की यदि आप बात करते हैं तो पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम होती है, क्योंकि पाकिस्तान के लोगों से आपकी कोई ज़्यादा संपर्क या फिर कुछ नहीं हुआ होगा, क्योंकि भारत और पाकिस्तान की संबंध कैसा है वो आपने देखा है। लेकिन कभी जब क्रिकेट हम देखते हैं, क्रिकेट के अंदर पाकिस्तानी जो प्लेयर हैं, जिनको कि टॉप मोस्ट पाकिस्तानी लोग माना जाता है, आप एक तरफ इंडिया के जो क्रिकेटर्स हैं उनको देखते हैं और दूसरी तरफ पाकिस्तान के जो क्रिकेटर्स हैं उनको देखते हैं। इंडिया के जो क्रिकेटर्स हैं वो शायद अंग्रेज़ों से भी ज़्यादा अच्छी अंग्रेजी फ़िलहाल बोलना जानते हैं और बेहतरीन जो सिस्टम है वो दिखाई देता है। लेकिन पाकिस्तान के जो सबसे टॉप मोस्ट माने जाते हैं, सेलिब्रिटी जो पाकिस्तान के अंदर माने जाते हैं क्रिकेटर्स, उन पर अंग्रेजी के सवालों का जवाब देना तक नहीं आता है। ऐसी स्थिति में पाकिस्तान के अंदर पाँचवीं पास महिला फर्राटेदार अंग्रेजी बोलती हुई पाई जाती है तो शक तो गहराना लाजमी ही बनता है। सीमा के पास वीज़ा पासपोर्ट बनवाने के पैसे नहीं थे, लेकिन फिर भी इंडिया ये आ गई। सीमा ने कराची में अपना एक प्लॉट 12 लाख रुपए में बेच दिया, ऐसी बात निकलकर सामने आई है। सीमा की जांच की अगर बात की जाए तो पुलिस अब जांच के लिए नेपाल जाना चाहती है। विदेश मंत्रालय से परमिशन मांगी जा रही है। नेपाल में पुलिस उस होटल भी जाएगी जहां सीमा और Sachin सात दिन तक रुके थे। पुलिस नेपाल में उन लोगों तक भी पहुंचना चाहती है जिसने सीमा को भारत में एंट्री कराई। पुलिस को शक है कि सिर्फ Sachin के साथ प्लान करके सीमा भारत तक नहीं आ सकती है। भारत में जासूसी सरहदी सूचनाओं सूचनाओं से जुड़े शक पर मिलिट्री इंटेलिजेंस को भी जांच में शामिल किया गया है। पाकिस्तान से सीमा फ़ोन लेकर आई, लेकिन नेपाल में उसने पाकिस्तानी सिम का इस्तेमाल नहीं किया, नेपाली सिम कार्ड यूज़ किए। सीमा ने नेपाल से भारत आते समय एसएसबी को चकमा दिया। एसएसबी से कहा बच्चे की तबीयत खराब है। सीमा ने दो बार बस यात्रियों से हॉटस्पॉट लेकर व्हाट्सएप पर कॉल पर बात की। सीमा के बाद सीमा के पास पुलिस को एक टूटा हुआ फ़ोन मिला। आखिर वह टूटा हुआ फ़ोन क्यों रख रही थी? फ़ोन का डाटा रिकवर किया जा रहा है। Sachin और सीमा दोनों की इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप पर चैटिंग व कॉल हुई थी, इनकी भी जांच की जा रही है। सीमा के मोबाइल से अधिकांश चैट डिलीट की गई हैं। एटीएस, आईबी, आई एलआईयू ने हिरासत में सीमा और Sachin से 48 घंटे तक पूछताछ की है। जांच लगातार चल रही है। अपने जासूस होने पर सीमा क्या कहती हैं ये भी जानना जरूरी है। तो बीबीसी की एक रिपोर्ट है, इसमें अपने ऊपर लगे आरोपों पर सीमा कहती हैं, मैं कोई जासूस नहीं हूं, Sachin के प्यार के चक्कर में ही मैंने घर से बाहर घूमना शुरू किया, पासपोर्ट भी बनवाए। ऐसे हमारे यहाँ की लड़कियों को घर से बाहर जाने की इजाज़त नहीं होती है। आगे कहती है कि मैं एक गरीब परिवार की लड़की हूँ, ज़्यादा पढ़ाई लिखाई भी नहीं की है। हाँ, मुझे थोड़े बहुत अंग्रेजी के शब्दों का ज्ञान है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मुझे इंग्लिश आती है। आप दो लाइन इंग्लिश बुलवाएंगे तो मैं तुतलाने लगूंगी। जाली आधार कार्ड और फ़ोन पर सीमा ने क्या कहा? सीमा ने बीबीसी की एक रिपोर्ट में तीन आधार कार्ड और आठ मोबाइल होने पर कहा, मेरे पास पहले से ही पांच मोबाइल फ़ोन थे, जिनमें एक मेरा था, तीन मेरे बच्चों का, एक मोबाइल मेरे प्रेमी Sachin का था। मेरे फ़ोन, मेरे बच्चे फ़ोन चलाते हैं। इसके अलावा मेरे पास पाकिस्तान के तीन आधार कार्ड थे, जिसमें एक मेरे पिता, एक गुलाम हैदर और एक मेरा कार्ड शामिल था। ये बात इनके द्वारा बोली गई। न्यूज़ छपकर आती है, Pakistani women living in Noida says adopted Hinduism. इनके द्वारा कहा गया है कि इन्होंने हिंदू धर्म को अपना लिया है। मतलब किस प्रकार से भारत की परंपराएं वगैरह चलती हैं, भारत में रहने के लिए क्या-क्या चीज़ें आपके जीवन को सुगम बना सकती हैं, उस सब की बेहतरीन बेहतरी से इनके द्वारा जानकारी थी। हिंदू धर्म अपना लिया ऐसा कहा गया। Changed four kids names to, चारों बच्चों के नाम भी बदल दिए। आगे आप खबर देखते हैं तो सीमा हैदर ने Sachin के घर में तुलसी पूजन किया था। सारे जो रीति रिवाज हैं भारत के अंदर हिंदू होने के लिए वो सारे के सारे किए जा रहे हैं। हालांकि आपके सामने पूरी कहानी जो है वो स्पष्ट रूप से रखने का प्रयास किया। आपको कहानी कैसी लगी और आपकी राय इस बारे में क्या है, आपका जासूसी दिमाग इस बारे में क्या बोलता है, कमेंट के माध्यम से अपनी राय जरूर रखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, अपने साथियों के साथ शेयर जरूर करें और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।